जिस तरफ हम जा रहे हैं, अगर हम इस बरबादी को यहीं नहीं रोकेंगे, इस पर अंकुष नहीं लगाएंगे, तो हम बहुत मुश्किल में फस जाएंगे. देखें, 1950 के दशक में एक घोटाला हुआ था, जीप स्कैम, उसमें देश को 52 लाक रुपयों का नुकसान हुआ, उस वक्त के हिसाब से एक बड़ी रकम थी, पर फिर भी आप देखिए कि 52 लाक में कितने जीरो होते हैं, और भी कई घोटाले थे, LIC में मुंदरा घोटाला, भारत बैंक का डालमिया घोटाला, नगरवाला स्कैम, सेंटरल बैंक में, हर साल घोटाले होते थे, सोचने वाली बात ये भी है कि सब घोटाले तो बाहर भी नहीं आते हैं, सौ में से कोई एक या दो ही जनता के सामने आप आते हैं, अब 2010 पे आते हैं, कॉमन वेल्थ गेम 70,000 करोड का घोटाला, 2G स्कैम, 1,86,000 करोड, 2012 पे आईए, कॉल गेट घोटाला, 1,86,000 करोड, अगर 1,86,000 करोड रुपे का एक घोटाला होता है, तो देश की अर्थव्यवस्था पर क्या असर होगा, आप अंदाजा लगा सकते हैं, 1987 में देश के प्रधानमंत्री ने क्या कहा था, वो याद कीजिए, स्वर्गिय राजीव गांधी ने कहा था, कि सरकार एक रुपया गरीबों के लिए खर्चती है, तो उसमें से सिर्फ 15 पैसे ही उन तक पहुँचते हैं, कुछ वक्त पहले करनाटक में हमने पढ़ा कि गरीबों को एक रुपय किलो चावल देने की घोशना हुई है, जिसके लिए सरकार एक मोटी रकम खर्च कर रही है, कुछ हफते ही बीते थे कि अखबारों में ये रिपोर्ट सानी शुरू हो गए, कि जो पैसा गरीबों को एक रुपय के हिसाब से चावल देने के लिए खर्चा जा रहा है, उससे जो चावल खरीदा जाता है, वो या तो एकदम सड़ा हुआ होता है, या जहां अच्छे च चावल की खरीद हुई है, वहाँ उसे गोदामों से चुरा चुरा के प्राइविट लोगों को दे दिया गया है, इस तरीके से पैसे की लूट हो रही है, कैसे बच पाएंगे हम, सर इस तरह के घोटालों का ब्रश्टाचार का आम लोगों की जिन्देगी पर कैसे असर ये, वो पैसा 85 फीसद ही चुरा लिया जाता है, देश के प्रधानमंतरी ने कहा था, मैं नहीं कह रहा, मेरे अंदाजे से तो अगर 1988 में एक रुपए में 15 पैसे ही सही जगे पर पहुँचते थे, तो आज 5 रुपएों में से 15 पैसे पहुँचेंगे, ये हो रही है हमारी हम लोग, आप हेल्थ केर को लीजे, सरकारी अस्पतालों को काफी नजदीक से मैंने देखा है कि वहां क्या हो रहा है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, 2010 में एक गाउं की महिला डिलिवरी के लिए सरकारी अस्पताल आई, उससे पैसे मांगे गए, उसके पास पैसे नहीं सडक पार करके बाहर बस्टॉप पर जाकर बैठ गई, जब तक पैसों का इंतजाम होता, बाहर उसी बस्टॉप पर उसकी डिलिवरी हुई, ये किस तरह के समाज में जी रहे हैं हम, मुझे लगता है कि लालच तो एक बात है, लेकिन लालची होने के साथ-साथ हम अपनी इ एपार्टमेंट का यही हाल है, कुछ इमानदार लोग भी हैं, मैं ये नहीं कहरा कि सभी 125 करोड लोग बेईमान हैं, लेकिन ज्यादातर लोग मजबूरी में इमानदार हैं, क्योंकि उनके पास बेईमानी करने का मौका ही नहीं है, आज के हालात ऐसे हैं, कि एक आदमी जो कि आप भरष्ट हैं, करप्ट हैं, तो सामने वाला इंकार नहीं करता, वो पलट कर कहता है कि आप नहीं हो क्या भरष्ट हैं, ऐसी सोच बन चुकी है, यहां जो नौजवान मौजूद हैं, उनसे मैं कुछ कहना चाहते हैं, मेरी पीड़ी के लोग अब हालात नहीं बदल प यह काम आपको जरूर करना है, मेरी खातिर नहीं, अपनी खातिर, अपने बच्चों की खातिर